फरवरी में क्या करना है? फरवरी में दूसरा पावर, दूसरी शक्ति, Power of Present. Present यानी वर्तमान, Power of Present, वर्तमान की शक्ति। तो power of pastless present, power of futureless present, power of PF less present. तो फिर वर्तमान में रहना सीखोगे। अब आप बैठे हो, ये ड्राइंग किसी ने करके आपको दिखाई, अलग-अलग समयों पर दिन में कई बार खुद से पूछो, अचानक पूछना, जो भी मुझे दिख रहा है इस वक्त इसकी मैंने ड्राइंग की, पेंटिंग, तो वो पेंटिंग कैसे लगेगी, अच्छी की बुरी? अरे बहुत बढ़िया लगेगी। कोई ऐसा पेंटिंग बना दे तो कितना अच्छा लगेगा। तो ये वर्तमान है, इतना अच्छा लग रहा है तुमको चित्र में, तो हकीकत में क्यों नहीं लग रहा है? तो दिन में कई बार खुद को याद दिलाना, office में बैठे हो, घर पे बैठे हो, किचन में हो, पढ़ाई कर रहे हो, ये चित्र कैसा लग रहा है, बढ़िया। तो चित्र अच्छा लग रहा है तो हकीकत क्यों नहीं? तो वर्तमान पसंद आने लग जाएगा। देखो, उस नजर से देखोगे वर्तमान अच्छा लगने लगेगा। फिर आप उस वर्तमान को जो सतत उपलब्ध है उसको पकड़ पाओगे। पहले चित्र तो बना पाओ, पहले जी तो पाओ वर्तमान में। तो देखो, एक छोटा सा सवाल पूछा, आप वर्तमान में आ गए। वर्तमान में इस वक्त आप बैठे हो ना, अगर हमारा मन कल कल कर रहा है, कल ये हुआ था, कल ये होगा, तो आप वर्तमान में नहीं रह पाओगे। वर्तमान में जो भी हो रहा है, अच्छा बुरा लगता है, जो भी हो रहा है, वो वर्तमान की सच्चाई है। उसको ऐसा ही देखना सीखो। वर्तमान में जो भी लग रहा है, वर्तमान में कोई बुरा डायलॉग बोल रहा है जो आपको पसंद नहीं आया, किसी ने कह दिया कुछ, तुम कामचोर हो या तुम अच्छे नहीं हो, एक वर्तमान में डायलॉग आया, पसंद नहीं आया। वर्तमान में कुछ फीलिंग बुरी आई, वर्तमान में कुछ दिखा, ये पर्सन अकड़ कर खड़ा है, खुद को क्या समझता है, कुछ दिखा ऐसा, पसंद नहीं आया, तो आप क्या कहोगे, ये ईश्वर का चित्र है, इस वक्त ईश्वर के द्वारा बनाया गया चित्र, जिसमें एक पर्सन अकड़ कर खड़ा है और एक पर्सन मुझे ये कह रहा है, ये चित्र है। तो इसकी चित्र की पेंटिंग बनाई तो कैसे फील होगा? कहोगे कितना बढ़िया चित्र है।
उसको चित्र, ईश्वर का चित्र करके देखा तो कितना बढ़िया चित्र है, और उसमें जो फीलिंग आई तो वो ईश्वर का स्पर्श है। ईश्वर ने दस्ताने पहने हैं, दस्ताने पहनकर कोई दस्ताना खुरदरा है, खुरदरा यानी जहाँ थोड़ी चुभन होती है, तो आपको सिर पर दस्ताने से छुआ तो आपको कुछ बुरी फीलिंग आई, सिर दर्द हुआ, तो आप क्या कहेंगे? ईश्वर ने स्पर्श किया है अलग दस्ताने से। कोई आपको ताने देता है तो आपको मालूम है हर ताने में ईश्वर का हाथ है, हर दस्ताने में ईश्वर का हाथ है। अगर आप उस ताने के पीछे हाथ देख पाए तो आप शिकायत नहीं करोगे, क्यों? ईश्वर से प्रेम है। इसलिए इतना आसान होगा अगर आप वर्तमान में जो हो रहा है उसको वैसे देख पाओ। मगर इंसान को ट्रेनिंग कैसी मिली है? इंसान को ट्रेनिंग मिली है केवल Future की वैल्यू है। इंसान को यही ट्रेनिंग मिली है बचपन से। क्या ट्रेनिंग मिली है? केवल Future की, केवल भविष्य की वैल्यू है। यानी अब मेरा एसएससी एग्जाम हो जाएगा तो कितना आनंद होगा, एंगेजमेंट हो जाएगी कितना अच्छा लगेगा, शादी हो जाएगी तो कितना बढ़िया हो जाएगा, बंगला बन जाएगा कितना अच्छा हो जाएगा। ये कुछ होगा Future में। अभी आनंद लिया जा सकता है नहीं, क्योंकि अभी ये होना बाकी है, अभी वो होना बाकी है। अभी बेटा हो जाए, बेटा हो गया तो बेटी हो जाए, सिर्फ बाकी ये हो जाए, बाकी वो हो जाए, ये बीमारी ठीक हो जाए, फलां का ये रोग खत्म हो जाए। रिटायरमेंट के बाद तो कितना आनंद रहेगा, जो मैं चाहता हूं वही करूंगा। रिटायरमेंट के बाद मेरी जो बहुत ख्वाहिशें थी, मैं ये करूं वो करूं, चित्र बनाऊं, कविता लिखूं, ये करूं, मैं सब करूंगा। तो रिटायरमेंट अभी आनी बाकी है, उसको मालूम नहीं है रिटायरमेंट नाम की बीमारी आती है तो क्या होता है, उसको पता नहीं है, क्योंकि मन को आदत क्या डाली बचपन से, कुछ आगे, रिटायरमेंट के बाद क्या होगा, कुछ आगे। तो रिटायर्ड होकर पर्सन घर वालों को परेशान कर देता है। तो जो लोग रिटायरमेंट के सपने देख रहे हैं उनको sirshree क्या कहते हैं, रिटायरमेंट जब होगी तब पहले कुछ समय, एक महीने की तो छुट्टी निकाल के बैठो, एक महीना तो जो तुम करना चाहते हो करो, आपको खुद तो मालूम पड़े कि क्या होता है रिटायरमेंट के बाद। अब भी जानो, वर्तमान में जानो।
रिटायरमेंट को वर्तमान में जानो तो आप समझ पाओगे, वरना उसका इंतजार करते बैठोगे तो वर्तमान में तो जिए ही नहीं। कौन जिया वर्तमान में? क्योंकि कुछ होना है फिर खुश होना है, कुछ होना है फिर खुश होना है। नया साल आएगा, ये त्योहार आएगा, वो त्योहार आएगा, दिवाली आएगी, और वो दिवाली आ भी गई तो पिछली दिवाली अच्छी थी, पिछली वाली अच्छी थी, अभी उतना मज़ा नहीं आया। क्यों नहीं आया? क्योंकि हमेशा कल कल, कल जो गुजर गया, कल जो आने वाला है, कल्लू मन इसको ही कहा गया, कल्लू मन। इस कल्लू मन से मुक्ति लक्ष्य है। वर्तमान में आ जाएं, कल कल में न जाते हुए वर्तमान में अकल आ जाए। कल और अकल, जहां कल नहीं है वहां क्या है? अकल। जहां कल नहीं है वहां है अकल। अकल से यानी समझ से, जो समझ आपको दी जा रही है, ये समझ आने के साथ कल समाप्त होता है और आप वर्तमान में भरपूर जीने लगते हो। वर्तमान में कितना प्रसाद मिल रहा है हम देख ही नहीं पाते ना। कहाँ सुन पाते हैं जो आ रहा है ईश्वर से, कहाँ सुन पा रहे हैं जो दिखाया जा रहा है ईश्वर के प्रेजेंस में, दिखता ही नहीं है। इसलिए तो भागता है इंसान Future की कीमत। मगर जैसे सास भी कभी बहू थी, वर्तमान भी कभी Future था। आज वर्तमान जो है कभी Future था ना ये, तो हर वर्तमान जो आया है कभी Future था, तो Future का इंतजार मत करो, Future के लिए बीज डालो। वॉच वेट विथ वंडर, वर्तमान में वॉच करो, साक्षी भाव से देखो, वेट करो आनंद में, वरना वेट करना लोगों को बहुत दुखद लगता है, इंतजार करना बहुत दुखद लगता है। वंडर के साथ, आश्चर्य के साथ, बच्चे कैसे आश्चर्य के साथ एक एक चीज को देखते, एक एक खिलौने को उठा के कैसे देखते, एक एक वस्तु को कैसे देखते, उनकी आंखों में देखो आश्चर्य, वंडर। तो आप भी वह वंडर महसूस कर पाओ, वर्तमान का पावर। Future आएगा, अपने समय पर आएगा, हमें सिर्फ बीज डालना है। Future का जो बीज है, समझो किसी को फ़ोन किया आपने, आपने बीज डाल दिया, अब वो पर्सन कैसे आता है, क्या होता है, परेशान होके बैठने की ज़रूरत नहीं है। बीज डालो और देखो अभी कैसे ये होता है। ये कला हर छोटी-छोटी घटना के साथ हमें सीखनी है। और फिर लोग पिकनिक पे जाते हैं तो क्या करते हैं, उधर महाबलेश्वर पिकनिक पर गए हैं, ये एक पॉइंट पर पहुंचते हैं, तुरंत विचार शुरू, दूसरी पॉइंट पर पहुंचना है, अभी टाइम क्या हुआ देखो, उधर भी पहुंचना है, उधर भी पहुंचना है। अरे मगर ये पॉइंट पर आए तो इधर क्या करना है, फोटो निकालो बाद में देखेंगे।
फोटो निकालो चलो। तो लोग पहला काम क्या करते, फोटो निकालना शुरू कर देते, मगर देखते ही नहीं। जो दृश्य था अंदर लेना था वो तो किया ही नहीं। तो ये समझ होगी तो आप उसका भरपूर लाभ लोगे, वरना वहाँ रहकर भी पर्सन Future में था, नेक्स्ट पॉइंट जाना है, नहीं फिर घर पहुँचना है, घर पहुँचना है, घर पहुँचना है, घर पहुँच कर हाँ घर में जो आनंद है कहीं नहीं है। <laughs> दूसरे दिन भूल गए, ये होना है वो होना है। Future की वैल्यू है। इसका अर्थ है क्या, इंसान जिया ही नहीं। और क्या किया, क्या गलती क्या हो गई इंसान से, सिर्फ जीने की तैयारी की। जिंदगी भर क्या किया, जीने की तैयारी, जिया नहीं, जीने की तैयारी। तब सवाल पूछा जाए, जीने की तैयारी कैसे करनी चाहिए, जीने की तैयारी कैसे करनी चाहिए? जवाब क्या है, जी कर। जीने की तैयारी करो, जी कर। जीकर ही ये हो सकता है। और जो जीकर दिखाते हैं वे ही सोर्स बनते, वे ही निमित्त बनते हैं। आपने पंक्ति सुनी है, जियो और जीने दो। मैं लोगों ने इसका अर्थ क्या निकाला है, हम किसी को डिस्टर्ब नहीं करते ना, इसका अर्थ हम लोगों को जीने दे रहे। हम किसी को परेशान नहीं कर रहे ना, इसका अर्थ हम दूसरों को जीने दे रहे हैं। लोग इतने ही अर्थ पर रुक गए हैं। हम जी रहे हैं, हम किसी को परेशान नहीं करते, यानी हम जीने दे रहे हैं। ये जीने देना नहीं है। तुम Future Future करते करते जी रहे हो, तुमको देखकर तुम्हारे बच्चे भी वैसे ही जिएँगे। ना तुम खुद जिए ना बच्चों को जीने दिया। बच्चों को कहा बेटा कल संडे है, छुट्टी है तेरे को। अच्छा छुट्टी है, क्या होता है? बच्चे को पहली बार तो मालूम भी नहीं होता है संडे क्या होता है। तेरा बर्थडे नेक्स्ट मंथ में तेरा बर्थडे है, बर्थडे बच्चे को मालूम नहीं है बर्थडे यानी क्या होता है। माँ बाप को ही ज़्यादा लगते रहता है। फिर उसको आदत डाल देते, फिर आगे चलकर तो वही बोलते बाकी तीन महीने है मेरा बर्थडे है, क्या मिलने वाला है, ये मिलने वाला है, वो मिलने वाला है। <laughs> और बच्चे को कहेंगे हाँ आपको गिफ्ट देने वाले, क्या देने वाले बताओ, क्या देने वाले बताओ। छोड़ेगा नहीं, जान ही नहीं छोड़ेगा, आपसे पूछ के ही लेगा क्या मिलने वाला है, क्या मिलने वाला है, क्योंकि उनको Future में जो है वही आकर्षित कर रहा है। तो जी और जीने दो का बहुत गहरा अर्थ है। हम जीकर दिखाएँ वर्तमान में प्रेजेंस के साथ, तो ये दूसरा पावर।
Power of present, present यानी गिफ्ट, जो गिफ्ट मिली है ईश्वर से उस गिफ्ट का लाभ लें। present का अर्थ वर्तमान भी है, तो वर्तमान में रहना सीखिए।